नमस्कार, मैं हूं नेहा और आप देख रहे हैं DD Bihar पर अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas की विशेष प्रस्तुति। समाज और विकास के सभी स्तर पर दिव्यांगजनों को आगे बढ़ाने और सभी समाज को इनके प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas की शुरुआत की गई थी। इसका उद्देश्य सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक जीवन के सभी पहलुओं में दिव्यांगजनों को आगे बढ़ाना और इन्हें समाज के प्रति जागरूक करना था। तो आइए हमारे इस विशेष कार्यक्रम में मिलवाते हैं दो ऐसे योद्धाओं से जिन्होंने अपने जीवन की रुकावट को रुकावट न समझकर एक मिसाल कायम की। ये दोनों समाज के हजारों लोगों के लिए प्रेरणा बने। मेरे बगल में बैठी हैं मंजू कुमारी, जो कि एक अपना एनजीओ चलाती हैं।
नमस्कार।
उनके बगल में बैठे हैं देवनाथ राय, जो कि एक प्रधान शिक्षक हैं। और ये दोनों मिलकर समाज को जागरूक कर रहे हैं, समाज को एक संदेश दे रहे हैं कि हमें अपने आने वाले रुकावटों को अपनी कमजोरी न समझकर अपनी ताकत बनानी चाहिए। तो आइए, स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
देवनाथ जी, सबसे पहले मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगी कि अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas को आप किस रूप में देखते हैं और इसका क्या महत्व है?
अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas, सबसे पहली बात तो मैं आपको यह बात, बात से अवगत करा दूं कि ये जो विकलांग शब्द को हटा करके मोदी जी ने जो प-, दिव्यांग शब्द बनाया, उसके लिए उनको मैं कोटि-कोटि धन्यवाद पूरे विकलांग संघ की तरफ से देता हूँ।
जी।
यह दिव्यांग शब्द का मतलब होता है दिव्यांग।
दिव्यांग,
हाँ, ऐसे विकलांग अंग कहने से, विकलांग कहने से थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता था, लेकिन अभी दिव्यांग शब्द का जो प्रयोग किया गया है यह एक नंबर शब्द है।
बिल्कुल।
आ, अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas प्रतिवर्ष तीन दिसंबर को मनाया जाता है।
जी हाँ।
इसका उद्देश्य है विकलांगों के उत्थान से संबंधित है। क्या दिव्यांग के लिए सरकार योजना बना रही है, वह यह योजना से उसको अवगत कराना है।
जी हाँ।
बहुत से दिव्यांग अभी गांव में ऐसे बसते हैं जिनको किसी तरह के कोई सुविधा से मतलब ही नहीं है, पते नहीं चलता है कि कौन कौन सुविधा है।
जी हाँ।
अब पढ़े लिखे जो दिव्यांग लोग हैं, सबसे पहली बात है ये दिव-, अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas को विद्यार्थी दिव्यांगों के लिए शिक्षा के व्यवस्था करना बहुत ज़रूरी है। जब तक शिक्षित नहीं होगा दिव्यांग लोग, तब तक उनका कल्याण नहीं होगा, इसलिए कि वो जान नहीं पाएंगे कि हमारे लिए क्या-क्या योजना है। अब हम तो पढ़े लिखे हैं तो हम समझते हैं कि भाई यह ये योजना है। अब अकेला आदमी हम किनको किनको बताऊंगा। जितने लोग मेरे पास आते हैं लगभग मैं सब लोगों को बताता हूँ। जिस दिव्यांग को मैं देखता हूँ नज़दीक बुलाकर उनको कम से कम पूछता हूँ रेलवे कंसेशन है कि नहीं, पेंशन मिलता है कि नहीं, कहाँ तक पढ़े लिखे हो, रेलवे कंसेशन का सर्टिफिकेट तुम्हारे पास है कि नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब वो जो लोग बताता है कि नहीं है, हम कहा कि भाई इतना सरकार काम कर रही है, तुम लोग कहाँ रह रहे हो।
हम्म।
सरकार की तरफ से हम बहुत कुछ देख रहे हैं, जितना होना चाहिए अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas के अवसर पर वो ठीक है, कोई कमी नहीं है।
हम्म।
और समय समय पर नई नई योजना आ ही रहा है, जैसे सुगम्य भारत अभी लॉन्च करने वाला है।
हम्म। हम्म।
सुगम्य भारत लॉन्च करने से बहुत ज़्यादा लाभ होगा विकलांगों को।
हम्म। सर, एक तरह से आप एक प्रधान शिक्षक हैं, तो आपके पास एक पूरा मंच है लोगों को जागरूक करने का, लोगों को शिक्षा देने का कि विकलांगों के लिए सरकार क्या कुछ कर रही है, उनके अधिकार क्षेत्र में क्या चीज़ें हैं। तो आप आ, एक शिक्षक के रूप में किस तरह से लोगों को जागरूक करते हैं?
हाँ, मैं शिक्षक के रूप में जागरूक करता हूँ। जैसे जिस गांव में मेरा घर है उस गांव में दो चार दस आदमी विकलांग लोग हैं, तो उनको या सकलांग लोगों को भी मैं कहता हूँ, जिनके यहाँ देखते हैं बाल बच्चा माने इस तरह का है दिव्यांग, उनको मैं सलाह देता हूँ कि इसको यूँ ही टार मत दो, ये भी एक समाज का अंग है और इसको अच्छी तरह से पढ़ाओ लिखाओ।
हम्म। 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 हम्म।
आप पढ़ाने लिखाने में जो कठिनाई आती है हमसे कहो, मैं विद्यालय प्रधान हूँ, इसको सरकार से स्टाइपेंड दिलवाएंगे, स्काउट अलाउंस दिलवाएंगे।
हम्म।
आ बहुत से बच्चों को हम अपने दस्तखत से स्काउट अलाउंस दिलवाता भी हूँ।
हम्म। मंजू जी, मेरा दूसरा सवाल आपसे है कि जहां समाज के लोग समाज की छोटी-छोटी जो रुकावटें हैं उनको भी एक बड़ी कमजोरी समझ लेते हैं, एक बड़ा मुश्किल काम समझ लेते हैं, ऐसे इरा में, ऐसे एक क्षेत्र से आप आगे निकली, आपने इतना कुछ किया, तो आपको इन सब चीज़ से, मतलब इन सारे परिप्रेक्ष्य में अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas को इस रूप में आप कैसे देखती हैं?
मेरे लिए अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas हमारे दिव्यांगजनों के लिए एक प्रेरित, जैसे हर हर लोगों के लिए जैसे महिला दिवस है और भी कई कई क्षेत्र में बनाया गया। अब जैसे गांधी जी का ही ले लीजिए, दो अक्टूबर मनाते हैं, उसी तरह एक तो है, कुछ तो है जो दिव्यांगजन के लिए भी स्थगित एक दिन साल में आया।
जी।
अब जब वो तीन दिसंबर कम से कम लोग किसी और दिन याद करें या ना करें, लेकिन तीन दिसंबर को हर एनजीओ वाले, चाहे वो छोटे तबके से लेके बड़े तक तबके तक के लेके हमारा भारत सरकार से लेकर के बिहार सरकार हो गया, स्टेट लेवल के हो गया, चाहे डिस्ट्रिक्ट लेवल हो गया, सब लोग उस दिन कम से कम एक दिन हमारे लिए तो दिन निकालते हैं।
बिल्कुल।
ये बहुत बड़ी बात है कि उस दिन कम से कम दिव्यांगजनों को लोग याद करते हैं। और जैसा सर ने बताया, ये सही बात है, पहले लोग विकलांग बोलते थे, विकलांग शब्द हम लोगों को कहीं ना कहीं दो कदम बैक ले जाता है, अपेक्षित कर देता है वो लोगों की नज़रों से।
हम्म।
तो ये दिव्यांगजन जो दिव्यांग शब्द आया, सही बात है, वो नरेंद्र मोदी जी ने हम लोग के लिए बहुत बड़ा एक उपकार लेके आए और बहुत ही एक अच्छा सुंदर कह सकते हैं सुशोभित नाम से उन लोगों ने मुझे सुशोभित किया।
हम्म।
तो ये सही बात है कि हम देव नहीं हो जाएँगे, लेकिन देव जैसा उन्होंने एग्जाम्पल दिया और ये इससे एक प्रेरणा भी मिलता है।
हम्म। हम्म।
अगर इस नाम को कोई गहराई से नापे ना, अपने हार्ट से नापे, तो इस ये नाम हमें बहुत प्रेरित करता है, एक एनर्जी देता है।
हम्म। हम्म।
अगर हम बैक भी होते हैं तो लगता है अरे हम तो देव के समान हैं, तो आगे क्यों नहीं बढ़े।
बिल्कुल।
तो ये दिव्य अंग है, तो ये एक एनर्जेटिक वर्ड है।
बिल्कुल, हमारे पास दिव्य अंग है। हम्म। हम्म।
तो इसके लिए बहुत बहुत thank you भी बोलेंगे। और तीन दिसंबर ऐसे हम कह सकते हैं कि समाज की मुख्य धारा से जोड़ने के लिए हम लोग तीन दिसंबर को मनाते हैं, ताकि ये वैसे लोग जो अपने आप को छोटा मान रहे हैं या कम मान रहे हैं, नहीं आप कम नहीं हो, आप भी सामान्य इंसान के जैसा ही हो। आप तीन दिसंबर ये, ये याद दिलाता है हम लोगों को, एक प्रेरित करता है कि नहीं हम भी उन लोगों के बराबर हैं। अगर वो एक कदम चलते हैं तो हम दो कदम चलेंगे, बस अंतर इतना होता है वो दो मिनट में फासला को तय करेंगे, हमको हो सकता है तीन मिनट लग जाए, चार मिनट, लेकिन बैक क्यों आएँगे।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो वो चीज़ है, ये हम इस लेवल से देखते हैं इसको।
हाँ।
अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas मुख्य रूप से ह-, हमारे जैसे लोगों को प्रेरित करता है, इंस्पायर करता है, चाहे वो कोई भी क्षेत्र हो, सारे क्षेत्रों में आगे बढ़ने की प्रेरणा देती है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, मुझे भी लगता है कि अ, ये एक दिवस मात्र नहीं है, ये एक ऐसा अ, एक ओकेजन बनाया गया है, एक अवसर बनाया गया है जिस दिन हम दिव्यांगों के हक की बात करें, उनके अधिकारों की बात करें, उन्हें जागरूकता उनमें जागरूकता लाने की बात करें, उन्हें आगे बढ़ने की बात करें, ऐसे लोगों से उन्हें परिचित कराएँ, आप जैसे लोगों से उन्हें परिचित करवाएँ जिन्हें देखकर उन्हें प्रेरणा मिले, जो घर पर बैठे लोग हैं उन्हें प्रेरणा मिले।
अधिकारों की बात करें, बिल्कुल बिल्कुल।
तो देवनाथ जी, मेरा अगला सला-, सवाल आपसे है कि जब समाज के, अ, कई लोग, मतलब आम लोग भी जब आगे बढ़ते हैं तो उनके सामने कई तरह की बाधाएं आती हैं, बेशक आपके सामने भी कई बाधाएं आई होंगी, तो आपने इन बाधाओं का सामना कैसे किया या क्या कुछ बाधाएं रही आपके सामने?
मेरे सामने बाधाएँ रही, जैसे मैं तो दिव्यांग हूँ, एक पैर से आप देख ही रहे हैं।
हम्म। जी।
विद्यालय जाने के क्रम, जब से मैंने होश संभाला तो विद्यालय जाने के क्रम में मुझे कठिनाई होती थी आने जाने में। तो हमारे सहपाठी लोग जो होते थे वो हमारे बस्ता को ले लेते थे कि लाओ भाई तुम्हारा हम ले लेते हैं। अब पढ़ने लिखने की जहाँ तक बात हुई तो हम किसी सकलांग व्यक्ति से पढ़ने लिखने में कम नहीं रहे।
हम्म, हम्म।
सकलांग लोग हम लोगों से मेहनत, हम हमसे सलाह लेकर के अपना कॉपी तैयार करते थे। अब रही बात, कभी-कभी आम चर्चा में लोग लंगड़ा कह के भी संबोधित कर देता था, तो उस समय मैं नहीं, मेरे गुरुजन लोग बड़ा इस बात को एक्शन में लेते थे कि तुम ऐसा शब्द का इस्तेमाल क्यों किया, ये तुमसे कम है, ये, ये तुम्हारे जैसा है और इसके साथ इस तरह का शब्द का व्यवहार मत करो।
हम्म। हम्म।
मैं मिडिल पास करने के बाद मैं हाई स्कूल में गया। तो हाई स्कूल में जब गया तो हमारे घर से एक किलोमीटर की दूरी पर था हाई स्कूल।
अब वहाँ पैदल जाने में उतनी दूर हमको कठिनाई होती थी, लेकिन रोड पर लोग बैलगाड़ी वाले मिल जाते थे, कोई कोई आदमी रोक देता था गाड़ी बैल, आओ बुआ बैठो, आओ, कहता था कि मेहनत से पढ़ो। वो लोग अशिक्षित आदमी हमको प्रेरित करता था कि मेहनत से पढ़ो, कुछ न कुछ बन जाओगे, नौकरी लग जाएगा। ईश्वर की कृपा है, देखिए आज हमारा अंदाज नहीं था कि हमरे जैसा आदमी इस जगह पर आवेगा, लेकिन सब उन्हीं के मालिक की कृपा है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, मैं आ, किसी भी कमज़ोर
ईश्वर ईश्वर की अगर कृपा होता है तो वहाँ लिखा है कभी कि बिनु पग चलहि सुनहि बिनु काना, कर बिनु कर्म करहि बहु नाना, आनंद रहित सकल रस भोगी, बिन वाक्ति बानी वक्ता बड़ जोगी।
हम्म, हम्म।
ईश्वर की अगर कृपा होता है पंगु भी पहाड़ चढ़ जाएगा।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
हौसला बुलंद रखिए।
बिल्कुल। और
जैसा कि मंजू जी ने कहा कि हम क्यों सोचे कि मैं तीन डेग नहीं चल सकता हूँ, भले ही कुछ समय लगेगा।
हम्म, हम्म।
सकलांग आदमी अगर पाँच मिनट में किसी दूरी को तय करेगा तो हम लोग के सात मिनट लग जाए, दस मिनट लग जाए।
बिल्कुल, कहीं से मन में ये नहीं आना चाहिए कि हम नहीं चल सकते।
हाँ, लेकिन कहीं से ब्रेक नहीं लगाना है कि हम यहाँ रुक जाएं, अब हमसे पार नहीं लग रहा है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अब बाधाएं तो हम लोग के जीवन में अनेक तरह के आते रहता है भाई, क्या कीजिएगा। हम तो सबसे पहली बात अब आज के दौर में अभी अपने आप को विकलांग नहीं अनुभव करते हैं जो, लेकिन तब तो है कि अनुभव नहीं करने से क्या होगा, सत्य है जो सत्य है।
बिल्कुल। हम्म।
मैं तो अपने खुले चुनौती देता हूँ साथियों को, कोई जिस जिस क्षेत्र में तुमको हमसे बात करना है कर लो हमसे बातचीत।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
रामायण, महाभारत, गीता, पुराण,
हम्म। ये आप आप दोनों का ये हौसला और जुनून ही है कि आप दोनों इतने आगे बढ़े और इसीलिए मुझे लगता है कि अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas मनाते भी हैं ऐसे लोगों से ऐसे लोगों से परिचित करने के लिए कि समाज के बाकी लोग उनसे प्रेरणा ले सके।
प्रेरणा ले सकें।
तो मेरा अगला सवाल आपसे है मंजू जी कि महिला जब घर से बाहर निकलती है, काम करने के लिए आगे बढ़ती है, एक आम महिला भी, तो उनके सामने कई तरह की चुनौतियां आती हैं, कई तरह के विरोध का सामना करना पड़ता है, कई लोग हतोत्साहित भी करते हैं। बेशक आपके सामने भी इस तरह की चीज़ें आई होंगी, आपने उन चीज़ों पर कैसे पार पाया और कैसे उन चीज़ उन सारी चुनौतियों को पार करके आप आगे बढ़ी?
बिल्कुल आई। सबसे पहली बात तो मैं दिव्यांग होना एक अलग बात है, दिव्यांगों में महिला होने होना बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
और ख़ास तौर से बिहार थोड़ा सा अभी डेवलप होने में टाइम लगे, जैसे शैक्षिक क्षेत्र में अभी बहुत सारे लोग एजुकेशन बहुत बैक है इसका, लेकिन इस जगह पे अगर महिला आगे निकली है तो ये बहुत बड़ा मायने है, चाहे वो कोई महिला हो, दिव्यांगजन हो या वो नॉर्मल हो, फिर भी जब हमारे जैसे लोगों को बाहर निकलने की बारी आती है तो वास्तव में बहुत सारे, एक तो अपने परिवार से वो करना पड़ता है कि मैं कैसे निकलूँ, तोड़ना होता हमारे कल्चर को कि भाई ये तुम्हारा कल्चर नहीं है, बाहर नहीं निकलो, ये बातें तो आती ही आती।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
और प्लस जब आप बाहर निकलते हैं तो बाहर भी बहुत सारी प्रॉब्लम, पहली तो मनी प्रॉब्लम आता है।
हम्म, हम्म।
एक महिला अगर बाहर अपने फैमिली को तोड़ के निकले तो पैसा ले कहाँ से, उसके लिए भी उसको ज़रूरत पड़ेगा तो गार्जियन से ही पैसा लेगी। चलो किसी तरह मना के वहाँ से तो पैसा ले ली तो बाहर निकली, बाहर लोग निकली।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
अब बहुत सारे लोग जैसे महिलाओं के साथ जो ये होता है छेड़खानी, वो कह सकते हैं कि जब दिव्यांग महिला देखता है तो हर जगह लोग और ज़्यादा करता है कि तो कमज़ोर है, चलो हाथ देने के सहारे ही, जैसे अभी भाई साहब मुझे हाथ दिए, इस तरह का जब रोड पे बातें होती है ना तो बहुत ही सोचना पड़ता है कि मैं हाथ दूं या नहीं दूं, मैं हेल्प लूं या नहीं लूं।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
ये बहुत बड़ी बात है, ये छोटी भी है और बड़ी भी है, आप कह नहीं सकते ये दोनों के बीच में क्या असमंजस है।
हम्म। हम्म, हम्म।
अब वो महिला सोच रही है कि मैं हाथ दूं या ना दूं, पता नहीं कैसा इंसान है, इसके अंदर क्या है।
हम्म, हम्म। हम्म।
लेकिन कभी-कभी आंतरिक इच्छा कहता है, गॉड गिफ्ट का ये वो कि नहीं अच्छे इंसान है, यहाँ पे हाथ दे देना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल, महिलाओं के अंदर एक जो सिक्स्थ सेंस की एबिलिटी होती है।
<laughs> और वो चीज़ तो आता ही है। ये हुआ, इसको मैं तोड़ते हुए आगे निकली हूँ।
हम्म।
ये नहीं कहूँगी मैंने विरोध किया, मेरे, मेरे फैमिली में महिलाओं को, बहु लोग को घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता था, तो बेटियों को तो ज़रूरत ही नहीं है, इस चीज़ को समझ सकती हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो ये सब विरोध करते हुए मैं निकली। मुझे ऐसा लगा कि अगर मैं नहीं निकलूँ तो मैं अंधेरी ज़िंदगी क्या करूँगी, इस ज़िंदगी का कोई मतलब नहीं है।
हम्म।
तो पापा पढ़ने के बहाने दादा से लड़ के अब मुझे एजुकेशन में डाल दिए, तो हम कि पापा फाइट कर सकते हो तो अब दो कदम फाइट मुझे एक्स्ट्रा करना होगा, तब मैं निकली।
हम्म।
और जब जब समाज मुझे अपेक्षित किया, मुझे जब जब बैक करने का कोशिश किया, वहाँ से मुझे प्रेरणा मिला।
हम्म। हम्म।
जैसे जो कोई बोल देता कि तुमसे ये काम नहीं होगा, तुम तो ऐसी हो, तुमसे ये काम नहीं होगा, मैं उस काम को सबसे पहले करती।
हम्म।
ये आज भी मेरी एक आदत है, ये मेरा एनर्जेटिक आदत कहिए या जो कह दीजिए कमजोरी कहिए या इसको प्लस में ले लीजिए या माइनस, पर मेरी आदत है।
हम्म।
अगर आप बोल दीजिए कि काम नहीं हो, काम मैं सबसे पहले करूँगी, चाहे इसके लिए मुझे जो दम लगाना पड़े, वो मैं सबसे पहले करती हूँ।
हम्म। हम्म।
और ये चीज़ मुझे इंस्पायर करता गया।
हम्म।
और यही कर, यही जो कह सकते हैं कि मैं उस समाज को, उस परिवार को जो मेरा पैर खींचना चाहे, मैं उसे बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ।
हम्म।
इसलिए करती हूँ कि शायद वो नहीं खींचते तो मेरे में ये एनर्जी जो है वो नहीं आता, और वो एनर्जी मुझे आज यहाँ तक लेके आया।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज मैं अपना ऑर्गेनाइजेशन भी चलाती हूँ, T twenty four disability foundation का मेरा खास मकसद यही है कि जब मुझे मनी, मनी प्रॉब्लम हुआ, मैं जगह जगह इतनी पढ़ करके भी जॉब के लिए जब आने जाने लगी तो मुझे लगा कि वहाँ जा कर के जॉब नहीं मिलना और एक विकलांग व्यक्ति हताश होकर जब लौटता है तो कैसा फील होता है। तो मैंने एक ऐसा कंपनी बनाया जिसमें मैं, मेरी एक कोशिश है कि ऐसा फैक्ट्री ये तब्दील हो जाए धीरे धीरे। अभी बहुत नया है ये, अभी मैंने सिर्फ इसका नींव डाला, बीज डाला।
हुँ।
मेरी कोशिश है कि फैक्ट्री इतना ग्रो करे कि इसमें मैं 90% दिव्यांगों को जॉब से जोड़ सकूं।
हुँ। हुँ, हुँ।
मेरा ये, ये उद्देश्य है।
बिल्कुल, आर्थिक तौर पर अगर एक आदमी सक्षम हो जाता है तो उसकी कई मुश्किलें वैसे भी आसान हो जाती हैं आसान हो जाती हैं।
हाँ, ऐसे भी आसान हो जाता। और पैसा, कहते हैं पैसा भगवान तो नहीं, लेकिन भगवान से कम भी नहीं।
हुँ। हुँ।
इसलिए मेरा मानना है कि अगर पैसा होगा ना और आदमी के पास अगर ब्रेन है ना, तो बैठे बैठे सारे इंडिया पे राज कर सकता है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
और सारे लोग से, क्योंकि यहाँ पे सब तरह के लोग हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास पैसे की आवश्यकता है। आप पैसा दे दो, काम करा लो, काम तो आपका सारा चीज़ हो जाएगा।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
कोई ऐसा काम नहीं है जो बिना पैसा का हो जाए, आप बता नहीं।
हुँ, हुँ।
तो एक पैसा होगा तो आज है, जैसे बहुत सारे एनजीओ है, ये नहीं कहती हूँ कि वो गलत हो, वो है, ज़रूरत है, लेकिन मेरे कहना कि क्यों ना इतना पैसा हो हम दिव्यांगों के पास कि अपना खुद का काम चलाते हुए, अपना कलीपर है, बैसाखी है, उसको हम खरीद सकें, इतना पैसा हो।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ।
अब अभी कहाँ, जैसे एक समय था तीस परसेंट इस पे कलीपर वगैरह पे लगता था टैक्स, अभी पाँच परसेंट शायद लगता है, इतना कम हो गया।
हुँ, हुँ। हुँ।
सरकार इतना इतना अगर हम लोग को दी है तो उसका कुछ तो बेनिफिट उठाना चाहिए, हम लोग को भी एक कदम आगे बढ़ना चाहिए।
हुँ, हुँ। बिल्कुल, इन इन सारी चीज़ों को देने का म मुझे लगता है कि एक इनडायरेक्ट अ, उद्देश्य यही है कि वो सारे लोग मुख्य धारा से जुड़े।
जुड़े,
जहाँ पे आम लोग जा रहे हैं, जहाँ पे आम लोग आ रहे हैं, वहाँ पे आप जैसे लोग भी आएँ और किसी तरह का कोई भेदभाव महसूस ना करें।
कोई भेदभाव नहीं, बिल्कुल नॉर्मली हो जाए, जहाँ समान जन वहाँ समान जन, एकदम बिल्कुल नॉर्मल।
हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल और मु
तो ये इसमें कहीं ना कहीं सरकार के साथ साथ हमारी पहल भी जरूरी है।
हाँ, बिल्कुल।
जब तक हम अपने आप को वो नहीं करेंगे, एनर्जेटिक नहीं करेंगे ना, हम उनके कदम पे कदम मिला के नहीं चल पाएंगे।
और कहा जाता है कि कहीं न कहीं से आपको शुरुआत करनी ही पड़ेगी, किसी न किसी को तो शुरुआत करनी ही पड़ेगी।
शुरुआत करनी ही पड़ेगी, बिल्कुल। हाँ, जैसे कहते हैं ना कि जब आप चलोगे तब तो हाथ देगा ना कोई, अब चलोगे ही नहीं तो हाथ कौन आएगा, घर के अंदर तो कोई जाएगा नहीं देने, दरवाजे पे होगे तो हाथ पकड़ के बाहर कर लेगा लोग, ये चीज़ है।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हाथ कौन देगा? बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। अगर हम सर अ, विकास की बात करें, देवनाथ जी से मेरा सवाल है कि अगर हम दिव्यांगों के विकास की बात करें, तो सरकार की तरफ से क्या कुछ सहयोग मिल रहा है दिव्यांगों को या उनके लिए कौन-सी योजनाएँ लागू की गई हैं सरकार की तरफ से?
अभी तो देखिए दिव्यांगों के लिए बहुत सारी योजनाएँ चल रही है।
जी।
अब रही बात कि जिनके लिए जो योजना चल रही है उनको मालूम हो तब ना।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जागरूकता,
सबसे पहली बात यहाँ शिक्षा आरे आ रहा है, पेपर पढ़ेगा, मैगजीन पढ़ेगा, टीवी देखेगा, तब न पता चलेगा कि हमारे लिए क्या हो रहा है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
कल मैं देख रहा था विकलांगों के लिए हवाई जहाज़ में भी टिकट में छूट है,
हाँ बिल्कुल है,
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ।
रेलवे में टिकट में छूट है, पाँच परसेंट नौकरी में छूट है।
हुँ, हुँ। हम्म हम्म।
तो आप मैट्रिक करोगे, बीए करोगे तब ना मिलेगा बाबू छूट का लाभ।
हम्म हम्म हम्म।
आप मैट्रिक नहीं करोगे, बीए नहीं में आईए करोगे तो क्या मिलेगा? मैं जिस समय उन्नीस सौ बिरासी में बहाल हुआ था, अगर मैट्रिक पास नहीं रहता तो मेरी नौकरी होती कुछ थोड़े।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
हमरे जैसे बहुत से विकलांग लोग धूल फाँक रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन एक ऐसा समय आया सरकार के द्वारा उन्नीस सौ इक्यासी में अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस का संचालन भारत में बहुत कस के हुआ, उसी में हमारी नौकरी हुई।
हम्म हम्म।
कोई उस समय डिवीज़न नहीं देखा जाता था, कोई एबिलिटी नहीं देखी जाती थी। जो जैसा विकलांग है, कैसा हूँ हो विकलांग हो, मैट्रिक पास होना चाहिए, सो नौकरी लग गई।
हम्म हम्म। हम्म।
अब रही बात सरकार के तरफ से, तो हम समझते हैं किसी तरह की कमी नहीं है दिव्यांगों के लिए।
हम्म हम्म।
अब ऐसे ऊपर लोग बड़े बड़े दिमाग वाले लोग हमारे बैठे हुए हैं, लोकसभा में एक पर एक संस्था है जो विकलांगों के हित के बारे में सोचता है।
जी हाँ, बिल्कुल।
अब वो लोग तो दिन रात भाई यही शोध कर रहा है कि और क्या चाहिए, और क्या चाहिए, क्या किया जाए कि ये व्यक्ति जो है सामान्य जन की तरह मुख्य धारा में आवे, मुख्य धारा से कटे नहीं।
और क्या किया जाए, हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म
और जहाँ तक उपेक्षा का सवाल है मैडम, तो हम नहीं समझते हैं कि कोई अगर हमको लंगड़ा कह दिया, लूला कह दिया, तो हमको कोई उससे नाराज़ होने की आवश्यकता नहीं है। मैं नाराज़ नहीं होता हूँ।
हम्म।
हमारे बगल में एक आदमी थे, हमारे चाचा लगते थे, वो एक आँख से ब्लाइंड थे, और इतना विद्वान थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम जब उनके साथ बैठते थे तो यही शिक्षा वो देते थे कि बेटा हमको कोई काना कह दे, तोरा कोई लंगड़ा कह दे तो बुरा नहीं मानना है, उनको समझाओ कि अरे देखो ये विधाता का दिया हुआ स्पेशल चीज़ है, इसका उपहास मत करो।
हम्म। हम्म। हम्म।
आ भगवान कृष्ण कहे हैं कि जिस व्यक्ति के बारे में आप जितना हंसते हैं किसी को देख करके, आगे आने वाला समय में आपको उससे ज़्यादा दुख का सामना करना पड़ेगा।
हम्म।
काहे कि वो चीज़ को तुम नहीं ना बनाया है, बनाने वाला तो कोई और है, उसकी बनावट पर तुम क्यों हंस रहे हो?
और बिल्कुल ये सारी चीज़ें जो है वो
हैं? जिसकी रचना इतनी सुंदर, वो कितना सुंदर होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। तो वो हमारे आत्मविश्वास पर निर्भर करता है कि हम किसी की उपेक्षा को कैसे ले रहे हैं।
तो लेकिन हम तो हम तो अभी तक अपने आप को कहीं से विकलांग अनुभव नहीं करते हैं।
<laughs>
हम कहते भाई जिस क्षेत्र में हमसे बात करना है करो।
हम्म हम्म हम्म।
आ हमारे जब जहाँ तक समाज की बात है तो जितने लोग, जो बच्चा पढ़ता है मेरे विद्यालय में, उसको मैं स्काउट अलाउंस, छात्रवृत्ति, पोशाक, ड्रेस, सब कुछ, खास करके दिव्यांग बच्चों के ऊपर मेरा जो है विशेष फोकस होता है।
हम्म। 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 हम्म।
काहे काहे होता है? चूँकि हम भी विकलांग दिव्यांग।
हम्म।
बिल्कुल, एक ये हमारी ड्यूटी भी बनती है कि अगर हम आगे बढ़े हैं तो हमारे जैसे और लोग भी आगे बढ़ें, उन्हें हम प्रेरणा दें, सहयोग करें।
ड्यूटी भी बनती है। हाँ हमारे बी आर हमारे बी आर पी पी आते हैं मेरे यहाँ कि सर दिव्यांग बच्चा के बारे में आप बताइए और कोई छूट रहा है तो गाँव में तलाश करके मैं रखता हूँ उनके लिए कि भाई फलाने घर में जाओ, वहाँ ज़रूरत है, एक बच्चा को हम देखें ब्लाइंड है या हैंडीकैप्ड है, जा कर के उस बच्चा के मदद करो।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। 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 हम्म।
बेचारा जाता है उसके पास, सब कुछ जितना जो सरकार के द्वारा सुविधा है सब मुहैया करवाता है।
हम्म। हम्म, हम्म। मंजू जी, मेरा अगला सवाल आपसे है कि अ, हमारे समाज की कई ऐसी महिलाएँ हैं जो अपने अ, शारीरिक बाधा कहें उसे अ, उससे हार मानकर घर बैठ चुकी हैं, उनके अंदर एक हतोत्साहन की भावना जाग चुकी है। वैसी महिलाओं को आप किस प्रकार प्रेरित करेंगी?
मैं वैसी महिलाओं को ख़ास तौर से ये बोलूँगी कि अगर उनके बैठने से क्या उनकी दिनचर्या में सुधार हो जाएगी तो वो बैठे रहें, लेकिन मेरा साफ कहना कि उससे तो वो और और पीछे दलदल की ओर बैठते चली जाएँगी। तो क्यों ना वो आगे की, अगर कोई ऐसा आज आज के समय में मैं जहाँ तक जानती हूँ, आज का कोई ऐसा घर नहीं है जहाँ टीवी नहीं है, प्रचार प्रसार सुनने को नहीं मिलता, मीडिया नहीं पहुँचती है वहाँ तक, हर चीज़ टीवी के माध्यम से वो देख सकती है।
हम्म। हम्म।
और आजकल तो यूट्यूब चैनल ऐसा आ गया है कि आप घर बैठे, आप चाहिए तो घर बैठे, अब तो इतना टेक्नोलॉजी एडवांस हो गया है कि बहुत सारी हमारी ऐसी बात नहीं है, बहुत सारे दिव्यांग महिला आज भी हैं, कुछ तो जैसे हताश हो गई हैं तो उनके मन के अंदर की कमी है ये और कुछ नहीं है, वो आलस है उनका।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये दिव्यांग होती तो या नन दिव्यांग होती तो तो भी ये ऐसे ही कंडीशन में होती। मेरा ये साफ कहना कि ये उनके मन की कमी है, वरना दिव्यांग होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, मैं नहीं मानती इसको।
हम्म। हम्म।
दिव्यांग मैं उसी व्यक्ति को मानती हूँ जो मेंटली दिव्यांग है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
शारीरिक अंग से कमी हो जाना ये दिव्यांगता नहीं है।
हम्म, हम्म।
ब्रेन मेरा काम कर रहा है तो मैं बैठे बैठे सारा काम कर सकती हूँ। टेक्नोलॉजी के दुनिया में कहीं क, कल के डेट में मैं अपनी बात बताती हूँ, मैं सिलाई कटाई बुनाई ये मैं कहीं सीखने नहीं गई, ये मैं अपने से जानती हूँ और अच्छा, अच्छा जानती हूँ।
हम्म। हम्म।
फैब्रिक पेंटिंग भी जानती हूँ, ड्राइंग भी जानती हूँ, ये सब मेरी अपनी कल्पना थी कि मैं भी कर सकती हूँ और मैं उसमें करी। कसीदा, जब मैं कसीदा सीखने गई, मैं अपनी सिस्टर को लगाने गई, वो मैम बोली कि आपसे नहीं होगा क्योंकि उसमें पैर से चलाना होता, हाथ से कमांड करना होता।
हम्म।
वो उसको इस एग्जाम्पल दिया, आप हम कि क्या बोल दिया आप, बोले नहीं होगा। हम कि आप जैसी हूँ, बोले कि नहीं होगा। मैंने उसका फ्लावर, उसका जो वर्क था वो मैंने कल ले जाके पटक दिया। तो वो मेरे अंदर की एनर्जी थी, वो निकला और मैं वो कसीदा का पूरा टेबल तैयार कर दी दो दिन के अंदर।
हम्म। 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 हम्म।
वो हैरान रह गई सिस्टर की कैसे की, हम कि बस कुछ नहीं, एक हाथ से मैं चलाते गई, एक हाथ से कमांड करते गई।
हम्म। हम्म,
एक हाथ से कसीदा।
वो टोटली आपके ऊपर है कि आप अपनी बाधा को कमजोरी के रूप में ले रही हैं या क्या?
हाँ, सब चीज़ वो महिला के ऊपर है कि आप उसको कमजोरी बना लो या उसी चीज़ को प्लस पॉइंट में ढाल दो।
हम्म।
मेरा कहना है मैं इसी चीज़ को प्लस पॉइंट में लेके चली।
हम्म।
प्लस पॉइंट ये तब तो ये लेना है कि आम इंसान की मेहनत अगर इतनी है तो मुझे मेहनत इतनी करनी हो, ये ये तय है।
इतनी करनी होगी। और कहते हैं ना कि एक दरवाजा बंद होता है तो दूसरा दरवाजा खुल जाता है।
क्योंकि भगवान जी ने उसे क्यों नहीं चुना, मुझे क्यों चुना, हम हमें नरेंद्र मोदी ने दिव्य अंग से क्यों सुशोभित किया, कुछ तो है मेरे अंदर है, तभी तो उस इंसान में जो नॉन डिसेबल है वहाँ पे आप ही के भाई बहनों में, तो उसमें वो क्षमता नहीं थी कि वो आपकी इतना मेहनत कर सके।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
आपके अंदर ये क्षमता है तभी तो भगवान जी आपको चुने दिव्यांग बनाने के लिए, उसे क्यों नहीं चुने।
बिल्कुल।
तो ये प्रेरणा वो अपने अंदर जगाए, अपने आप को जगाए, सामने देख करके जगाए। और कुछ भी सीखना हो सीधे आज यूट्यूब पे सर्च मारे, गूगल पे सर्च मारे, उससे सीखे। और घर में आज तो एक से एक उद्योग चल रहा है,
और घर बैठे अभी तो लॉकडाउन के बाद एक इतनी अच्छी प्रथा आई है कि ऑनलाइन क्लास, बहुत सारी चीजें हैं।
बहुत सारा मास्क बनाइए, पेपर बनाइए, ठोंगा बनाइए, बहुत सारे, और सारे ट्रेनिंग भी यूट्यूब पे उपलब्ध है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और अभी स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से भी बहुत सारे ट्रेनिंग हम लोग को मिल रही है दिव्यांगजनों को, फ्री ऑफ कॉस्ट है।
हम्म, हम्म। हम्म।
आप वहाँ भी भारत सरकार द्वारा जो ये योजना है उसमें भी मिल रही है, उसमें भी जाके सीख सकते हैं अगर जाने लायक है तो।
हम्म, हम्म।
ये चीज़ है।
हम्म।
तो मेरा एक साफ कहना है कि ऐसे लोग अपने को अंदर से एनर्जेटिक बनाएं।
हम्म। सर, अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas के संदर्भ में आप हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे, या हम आपके जैसे जो दिव्यांगजन हैं उन्हें आप हमारे चैनल के माध्यम से क्या संदेश देना चाहेंगे?
संदेश तो सबसे पहले मेरा रहेगा नेहा जी कि वो लोग अपना हौसला बुलंद रखें, हौसला को पीछे न होने दें।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
ईश्वर ने अगर हमसे कुछ ले लिया है तो उसके बदले में बहुत सा कॉस्टली चीज़ दिया है हमको।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल सुनिए हमारे बारे में, मैं हारमोनियम बजा लेता हूँ, कहीं सीखने नहीं गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
आवाज़ हमारी आप देख रहे हैं, जिस समय हम अपनी आवाज़ में गाना गाते हैं तो मेरे गांव के लोग सोया हुआ रहता है, वो लोग उठ करके चला आता है कि अरे चलो चलो मास्टर साहब को गाना हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो मैं अपने दिव्यांग भाइयों को यही संदेश देना चाहूँगा कि भाई मन छोटा मत करो, हमेशा ऊपर की ओर देखो, नीचे मत देखो।
हम्म।
धुआं की तरह ऊपर उठना सीखो, पानी की तरह नीचे बहना मत सीखो। अगर नहीं धुआं की तरह उठ रहे हो तो प्रयास करो, कोशिश करो, जो दिव्यांग ऊपर की ओर उठ गया है उससे सहयोग लो।
हम्म।
आओ मेरे पास, जहाँ जो कोई कठिनाई होती है मैं तुमको कठिनाई में मदद करूँगा।
हम्म।
और सरकार की तरफ से तो बहुत सा चीज़ हम लोगों को अब मिला है, पहले कहाँ कुछ था।
हम्म।
आज के सरकार तो हम लोगों को अब बताइए कि ऑफिस में रैंप बना हुआ है, ये व्हील चेयर के माध्यम से ये टेक्नोलॉजी है ना है।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
आज हम यहाँ चले आए तो यहाँ आने आते हम नहीं आते।
हम्म। हम्म।
एयरपोर्ट पर मेरे लिए कल बता रहा था कि एयरपोर्ट अगर हवाई जहाज़ की आप यात्रा करना चाहते हैं तो सिर्फ टिकट कटा लीजिए आप और किसी तरह से एयरपोर्ट चले जाइए, उसके बाद आप देखिए कि आपको क्या क्या सुविधा मिलती है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद मंजू जी आपका भी। आप दोनों हमारे स्टूडियो में आए और अपने जैसे कई लोगों के लिए आज आप प्रेरणा स्रोत बनेंगे।
चलिए,
जितने लोग भी हमारा कार्यक्रम देख रहे होंगे या जितने लोग भी आपके बारे में जानते होंगे, उन्हें बेशक एक प्रेरणा मिलेगी, कुछ करने की प्रेरणा मिलेगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों लोगों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, जैसा कि आपने देखा कि अंतर्राष्ट्रीय Divyang Diwas एक दिवस मात्र नहीं है, ये एक ऐसा दिन है जिस दिन हम दिव्यांगों के अधिकारों की बात करते हैं, उन्हें जागरूक करने की बात करते हैं, समाज के मुख्य धारा से जोड़ने की बात करते हैं। DD Bihar पर हम इसी प्रकार प्रेरणादायक लोगों से आपको मिलवाते रहेंगे, प्रेरणादायक विषयों से आपको अवगत कराते रहेंगे। इसलिए बने रहें DD Bihar के साथ। आपको हमारा आज का विशेषांक कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। नमस्कार, जय हिंद।